हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं नवीन वशिष्ठ और मैं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel the key of success में। दोस्तों, आज मोस्टली लोग ऑनलाइन ट्रेडिंग कर रहे हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। नौ बज के सात मिनट पे प्री मार्केट ओपन हो जाती है और सवा नौ होती के साथ स्टॉक्स की बाइंग, सेलिंग, इंटरडे ये सब स्टार्ट हो जाता है। लेकिन एक समस्या है, जो लोग नाइन टू फाइव थर्टी या नौ से छह बजे तक जिनकी जॉब होती है, वर्किंग होती है, उनके लिए सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि वो सुबह सुबह कोई ऑर्डर प्लेस नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि मोस्टली इंडस्ट्रीज में nine to ten morning meeting होती है। अब वही एक पीक टाइम होता है जब हम अपनी कैरी फॉरवर्ड की हुई इक्विटी की क्वांटिटी को या फिर अपनी जो ऑप्शंस ले रखे हैं हमने उनको बाय या सेल करते हैं। तो दिक्कत क्या आती है कि उस टाइम हम तो होते हैं मीटिंग में और हमारे स्टॉक का प्राइस भाग रहा होता है या डाउन आ रहा होता है। जब हमें खरीदना था स्टॉक का प्राइस नीचे था, लेकिन हम उस टाइम मीटिंग में थे। तो इस समस्या को दूर करने के लिए zerodha की काइट ऐप ने एक ऑप्शन दे रखा है, AMO, एडवांस मनी ऑर्डर। इसमें हम मार्केट आवर्स से पहले ही अपने बाइंग ऑर्डर या सेलिंग ऑर्डर को लगा लेते हैं। जिन स्टॉक्स को हमें बाय करना होता है उनको हम बाइंग ऑर्डर लगा देते हैं और जिनके लिए हमें सेल करना होता है उनके लिए हम सेल ऑर्डर लगा देते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि AMO क्या होता है, इसको कैसे लगाते हैं हम, इसको कैसे यूज करते हैं हम, इसके क्या-क्या फायदे हैं और क्या-क्या नुकसान भी हैं, क्योंकि हर चीज के फायदे भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इन सब चीजों को डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, बात आती है कि AMO की फुल फॉर्म क्या होती है, AMO होता क्या है। AMO होता है आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स, यानी मार्केट आवर्स के बाद लगाए गए ऑर्डर AMO के अंडर आते हैं। आप सबको पता है कि सवा नौ बजे सुबह हमारी मार्केट स्टार्ट हो जाती है, उससे पहले नौ बजे सात मिनट पे हमारी प्री मार्केट ओपन हो जाती है और साढ़े तीन तक मार्केट का टाइम रहता है। अब मान लो मुझे कल कोई शेयर बेचना है या खरीदना है, लेकिन मैं किसी मीटिंग की वजह से या किसी भी रीजन से अवेलेबल नहीं हूं, तो मैं क्या करूंगा? तो मैं AMO प्लेस कर दूंगा।
अब बात आती है कि AMO हम कितने बजे से लेके कितने बजे तक प्लेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें एनएससी की, तो दोपहर को मार्केट आवर्स के बाद तीन बज के पैंतालीस मिनट से लेके अगले दिन की सुबह नौ सॉरी आठ बज के उनसठ मिनट तक हम AMO लगा सकते हैं। वहीं अगर हम बीएससी की बात करें तो दोपहर के तीन पैंतालीस से लेके अगले दिन की सुबह आठ बज के सत्तावन मिनट तक हम ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्यूचर एंड ऑप्शंस और बाकी सेगमेंट्स के लिए भी अलग अलग टाइमिंग है। तो दोस्तों, बात आती है कि हम AMO को कैसे प्लेस कर सकते हैं, यानी AMO से ऑर्डर कैसे प्लेस कर सकते हैं। तो AMO से ऑर्डर प्लेस करना जानने के लिए मैं आप सबको अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर ले चलता हूं, जहां पे हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि AMO से कैसे हम ऑर्डर को प्लेस कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि AMO कैसे देख सकते हैं या कैसे ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। दोस्तों, AMO में ऑर्डर प्लेस करने के लिए सबसे पहले हमें अपनी काइट एप्लीकेशन में लॉगिन करना होगा। तो ये मैंने लॉगिन पहले ही किया हुआ था तो मेरी स्क्रीन खुल गई। तो चीज़ों को आसान बनाने के लिए आपने देखा कि मैंने अपनी सारी वॉच लिस्ट अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड कर रखी है। बैंकिंग सेक्टर के लिए बैंकिंग फाइनेंशियल के नाम से, ऑटोमोबाइल के स्टॉक्स के लिए ऑटोमोबाइल, एनर्जी के स्टॉक्स के लिए एनर्जी। मान लो बैंकिंग सेक्टर में मुझे एक्सिस बैंक के ऊपर ऑर्डर लगाना है, अब मैंने एनएससी में लगाना है, तो मैं पहले एक्सिस बैंक के स्टॉक को क्लिक करूँगा। अब क्योंकि मुझे बाइंग ऑर्डर प्लेस करना है इसलिए मैं बाई पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे ऑप्शन आता है रेगुलर कवर AMO। रेगुलर का जो ऑप्शन है वो सिर्फ मार्केट आवर्स के बीच में ही लग सकता है, तो मैं AMO पे क्लिक करूँगा। मान लो मुझे एक क्वांटिटी बाय करनी है। अब यहाँ पे आता है इंटरडे या लॉन्ग टर्म। एमआईएस मतलब अगर उसी टाइम उसी दिन आपका स्क्वायर ऑफ हो जाए तो आपको इंटरडे पे करना है, अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है तो आपको लॉन्ग टर्म या सीएनसी पे क्लिक करना होगा। उसी तरीके से नीचे दे रखा है market limit S L S L M. Market का मतलब है दोस्तों कि अगर आपने मार्केट ऑप्शन चूज कर लिया, इसका मतलब है कि जब मार्केट ओपन होगी और स्टॉक जिस भी प्राइस पे होगा उस प्राइस पे बाई किया जाएगा। लेकिन हमें क्या है कि इससे नुकसान भी हो सकता है। अगर मान लो मार्केट टाइम पे स्टॉक बहुत ही अपर लेवल पे ओपन हुआ तो वो स्टॉक उसी प्राइस पे बाय हो जाएगा। लेकिन हो सकता है कि मार्केट जब ओपन हुई है तो उस स्टॉक का प्राइस बहुत ही डाउन हो या पाँच परसेंट डाउन हो तो हमें फ़ायदा भी हो सकता है। लेकिन हम लिमिट पे सेट करेंगे। लिमिट पे सेट करने का क्या फ़ायदा होगा कि जिस प्राइस पे मुझे खरीदना है, जो मेरा ए एम है, मेरे एम के अकॉर्डिंग ही मेरा खरीदा जाएगा। तो मान लो मैंने सात सौ दस रुपये इसका प्राइस लिमिट लगा दिया। अब इसके बाद कोई और ऑप्शन नहीं रहा, अब मैं कर दूंगा स्वाइप टू बाई। तो ये मेरा बाइंग ऑर्डर लग गया AMO के थ्रू। अब जब कल मार्केट ओपन होएगी और ये जो मेरा एक्सिस बैंक का स्टॉक है जब सात सौ दस रुपये पे आएगा तो अपने आप बाई हो जाएगा।
उसी तरीके से दोस्तों, अगर मैं सेल की बात करूं तो मैं अपने होल्डिंग्स पे जाऊंगा, जो स्टॉक मुझे सेल करना है उस पर क्लिक करूंगा, एग्जिट। अब वही बात रेगुलर कवर या AMO, हमें AMO order place करना है तो मैं AMO पे क्लिक कर दूंगा। कितनी क्वांटिटी मुझे सेल करनी है वो डालूंगा और प्राइस डालूंगा, किस प्राइस से मुझे डालना है। अब प्राइस मैंने कैसे डालना है, अगेन वही मैं लिमिट सेट करूंगा। लिमिट पे क्लिक करके जो मेरा प्राइस होगा, यानी मान लो मुझे उनतीस रुपये पे स्टॉक सेल करना है तो मैं उनतीस रुपये डाल दूंगा और swipe to sell, processed, continue. अब ये मांग रहे हैं मुझसे authentication, continue to C D S L करूँगा, जो मेरा टी पिन है उसको एंटर करूँगा, वेरीफाई कराऊंगा, मेरे मोबाइल पे ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को एंटर करूँगा और ये मेरा वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद मैं इसको स्वाइप टू सेल करूँगा और प्रोसेस कर दूँगा दोबारा, तो ये मेरा सेल ऑर्डर लग गया। अब दोस्तों मेरे दो ऑर्डर लग गए। जैसे ही मेरा ये स्टॉक उनतीस रुपये पे आएगा अपने आप ये सेल हो जाएगा। तो दोस्तों ये तो था ए। मान लो फ्रेंड्स कि मुझे अब ऑर्डर नहीं लगाना था, मैंने ऑर्डर तो लगा दिया था लेकिन मुझे वो कैंसिल करना है, तो सिंपल वो कैंसिल भी हो सकता है। हमें जो ऑर्डर लगाया हमने उस पर क्लिक करना है, कैंसिल वन ऑर्डर। अगर दोनों ऑर्डर कैंसिल करने हैं तो दोनों पे सिलेक्ट कर लेने हैं, अगर एक ऑर्डर को करना है तो एक ऑर्डर को सिलेक्ट करने देना है, एक को अनसेलेक्ट करने देना है। लेकिन मुझे दोनों ऑर्डर कैंसिल करने हैं तो मैं दोनों ऑर्डर पे क्लिक करूंगा, सिलेक्ट करूंगा और कैंसिल टू ऑर्डर कर दूंगा। इसने पूछा do you want to cancel two orders, yes. इस तरीके से मेरे दोनों ऑर्डर कैंसिल हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आप सबको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.